Hi guys, all help and channel पे आप सब लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो में आप लोगों को मैं फिर से और एक लोन एप्लीकेशंस का रिव्यू दूंगा। इस एप्लीकेशंस का नेम है IC Personal loan. तो चलिए इस वीडियो के थ्रू देख लेते हैं इस एप्लीकेशंस का लोन प्रोसेस और जान लेते हैं कि IC personal loan application real है या फेक है और ये एप्लीकेशन लोन प्रोवाइड करता है कि नहीं और आप लोगों को इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं चाहिए। तो गाइस ज़रूर वीडियो को आप लोग इन तक देखिएगा और गाइस अगर कोई चैनल पे नहीं विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो गाइस चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो guys IC personal loan applications को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस आएगा लॉगिन का। लॉगिन करने के बाद स्टेप का इंटरफेस आ जाएगा maximum loan amount up to fifteen lakh. तो नीचे बोरोइंग नाउ का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आ जाएगा personal information. Personal information fill करने के बाद आ जाएगा job information. Job information fill करने के बाद आ जाएगा bank card information. Bank card information fill करने के बाद आ जाएगा अंडर रिव्यू का ऑप्शन और नीचे ये लिखा रहता है कि your application has been submitted, please contact the customer service below for final review. तो गाइस ये भी ये कहा जाता है कि लोन के फाइनल रिव्यू के लिए आप लोगों को IC Personal loan applications का कस्टमर सर्विस के साथ कॉन्टैक्ट करना होगा। तो नीचे कस्टमर सर्विस का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप सीधा चला जाएंगे व्हाट्सअप पे। व्हाट्सअप पे जाके जब आप लोग IC Personal loan applications का कस्टमर सर्विस के साथ बात करेंगे तो आपको ये कहा जाएगा कि आपको जो भी लोन अमाउंट का अप्रूवल मिला है वो लोन अमाउंट बैंक खाते में पाने के लिए पहले आपको एक सर्विस फी पे करना होगा। तो गाइस अभी बात यह है कि अगर आप लोग IC Personal loan applications की तरफ से लोन पाने के लिए पहले सर्विस फी पे कर देते हैं तो आगे जाके IC Personal loan applications की तरफ से आप लोगों को लोन नहीं मिलेगा। IC Personal loan application एक फेक एप्लीकेशन है और ये एप्लीकेशन लोगों को ज़्यादा लोन अमाउंट देने के नाम पे सिर्फ लोगों से सर्विस फी ले लेता है और आगे जाके लोन प्रोवाइड नहीं करता है। तो guys IC Personal loan application एक फेक एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें और लोन के लिए पहले सर्विस फी पे ना करें। तो गाइस अभी आप लोगों को मैं IC Personal loan applications का रिव्यू दिखाऊंगा कि इस एप्लीकेशंस के बारे में क्रिटिकल पे क्या रिव्यू दिया गया है। तो पहला रिव्यू देख सकते हैं, चीटिंग ऐप डोंट इंस्टॉल। नीचे और रिव्यू पे यह कहा गया है कि वर्स्ट एप्लीकेशन और इन्होंने इस एप्लीकेशंस पे लोन के लिए total thirty one thousand rupees pay कर चुका है, बट आगे जाके IC Personal loan applications की तरफ से लोन नहीं मिला है। तो guys IC Personal loan applications के बारे में क्रिटिकल पे जितने सारे रिव्यू दिया गया है, रिव्यू देख के आप लोगों को पता चल गया होगा कि IC Personal loan application एक फेक एप्लीकेशन है। और गाइस कोई भी लोन एप्लीकेशन अगर आप लोगों को कहता है कि लोन के लिए पहले एक एडवांस पैसा पे करना होगा तो आप लोग ऐसा बिल्कुल मत कीजिए, नहीं तो आगे जाके आप लोगों के साथ भी फ्रॉड हो जाएगा। तो guys IC Personal loan application एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें और लोन के लिए पहले सर्विस भी पे ना करें। तो गाइस यही था आज का एक छोटा सा जानकारी। तो आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।